हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Vivek Rana stocks में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों बात करेंगे टॉप थ्री हॉट स्टॉक्स को जो best stock to buy now बन सकते हैं, जिसमें आपको 64% के आसपास की रिटर्न देखने को मिल सकती है कुछ ही महीनों के अंदर। तो देख लेते हैं कि किन टॉप थ्री हॉट स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो डेफिनेटली एक बार तो इन स्टॉक को एक बार देखना बनता है कि मैं किन टॉप थ्री स्टॉक की बात कर रहा हूँ। फंडामेंटली कंपनी बहुत अच्छी है, टेक्निकल आप बोल सकते हो रुझान है, टेक्निकल सपोर्ट बाउंस आप बोल सकते हो, चार्ट में काफ़ी पसंद आ रहे हैं मुझे स्टॉक्स, राइट। तो डेफिनेटली एक बार आप डेफिनेटली एक बार पक्का देखना वीडियो को और पक्का पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। साथ में अगर आपको बाय करना है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ले सकते हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारे पहले स्टॉक की तरफ। किस first stock to buy now जिसका नाम है वो है, जी हाँ दोस्तों, जो हमारा best stock to buy now बन सकता है वो ITC स्टॉक है, राइट। एक एफएमसीजी कंपनी है, काफ़ी बढ़िया स्टॉक मुझे लग रहा है दोस्तों। उसके रीजंस आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकती है, स्टॉक मुझे क्यों पसंद आ रहा है। और स्टॉक में आपको एक बड़ा रिटर्न देखने को मिल सकता है 42% के आसपास। तो डेफिनेटली स्टॉक का बड़ा में रख सकती हो। उसके कुछ रीजंस है, अभी आपको चार्ट भी शेयर करूँगा, चार्ट में भी आपको दिखलाऊँगा कि ये रीजंस मुझे क्यों लग रहे हैं कि डेफिनेटली ये स्टॉक आपको एक अच्छा बाउंस दे सकता है करंट मार्केट प्राइस से भी। और आपको याद होगा ITC के ऊपर लास्ट मैंने एक वीडियो बनाया था, कल ही वीडियो बनाया था, और मैंने खुद उसमें अपनी टेक्निकल एनालिसिस का एक तरीका शेयर किया था मूविंग एवरेज का, कि ये स्टॉक एक अच्छा पोटेंशियल दे सकता है फ्यूचर में। तो अगर आपको वो फुल वीडियो देखना है तो उसका बटन जो होगा, मतलब वीडियो का जो लिंक होगा ऊपर आई बटन में या नीचे आपको मिल जाएगा। तो बात करते हैं ITC की दोस्तों, दो सौ रुपये के आसपास काफ़ी मस्त और तगड़ा सपोर्ट ये ले रहा है लगातार। अभी आपको चार्ट शेयर करूंगा, चार्ट में भी दिखाऊंगा कि दो सौ रुपये का सपोर्ट कैसा बन रहा है। और दोस्तों साथ में अगर आप ध्यान से इसमें एक अप्लाई करोगे एक इंडिकेटर या मूविंग एवरेज, जिसको बोलते हैं सिंपल मूविंग एवरेज सौ नंबर का, ठीक है, ये भी एक सपोर्ट की तरह बिहेव कर रहा है, काम कर रहा है, राइट। और जो तीसरा सबसे बड़ा बिगेस्ट रीजन है स्टॉक को बाय करने का दोस्तों, वो निकल के आता है R S I. R S I सबको पता है एक इंडिकेटर है, बहुत लोग उसको नॉर्मली यूज़ करते हैं, आपने सबके चार्ट में देखा होगा। तो ये पचास रुपये, पचास के ऊपर है, मतलब पचास रुपये माफ़ करना, मेजरमेंट है पचास, उसके ऊपर है। तो डेफिनेटली जब भी पचास के ऊपर होता है, साठ के ऊपर होता है, डेफिनेटली एक आप बोल सकते हो बाय जोन होता है, वो भी स्ट्रॉन्ग बाय जोन उसका बोला जाता है, राइट। अब मैं आपको चार्ट में लेके चलता हूँ, आपको चार्ट में दिखलाता हूँ। तो दोस्तों मैंने ये ITC का डेली चार्ट खोला हुआ, आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। पहले हम बात करेंगे हमारे सपोर्ट एरिया का। दोस्तों आप देख सक-, देख सकते हो स्टॉक लगातार तीन बार सपोर्ट लेके, तीन नहीं चार बार सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है, वो भी दो सौ रुपये के प्राइस के आसपास, ठीक है। एक बार यहाँ लिया, दो बार, तीन बार, चार बार, और ये पांचवी बार प्रयास कर रहा है। तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया दो सौ रुपये का। और अगर आप ध्यान से देखोगे मैंने एक मूविंग एवरेज अप्लाई कर रखा है, जैसे मैंने आपको बताया था वीडियो में सौ का, ये जो नीली लाइन है सौ का मूविंग एवरेज है। दोस्तों देख सकते हो ये लगातार इसको सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है, राइट। अब बात करते हैं स्टॉक के रेजिस्टेंस की। तो रेजिस्टेंस।
से दिखाने से पहले आप दोस्तों देख सकते हो इसका RSI भी पचास और के ऊपर है, ठीक है, अभी चल रहा है छियासठ के आसपास, राइट। और अगर बात करता हूँ वॉल्यूम का, दोस्तों आप नीचे देख सकते हो स्क्रीन में आपको वॉल्यूम कितना अच्छा दिखेगा जो लगातार बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये कुछ इंडिकेटर्स हैं जो हमें बोल रहे हैं कि भाई ITC एक बाय जोन एक्टिवेट हो चुका है, एकदम तगड़ा वाला बाय जोन एक्टिवेट हुआ है। तो डेफिनेटली आप स्टॉक को रडार में रख सकते हो, आपको आराम से यहाँ पर 42% की रिटर्न देखने को मिल सकती है। बात करते हैं इसके resistance, target and stop loss की। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने एक छोटा सा ये लिख लिया है आपके लिए। दोस्तों उसका जो रेजिस्टेंस एरिया है दो सौ चालीस रुपये के आसपास का रेजिस्टेंस एरिया है। ये दो सौ चालीस रुपये रेजिस्टेंस एरिया क्यों निकल के आता है, क्योंकि ये बावन वीक्स का हाई है, ठीक है, ये लास्ट ईयर का हाई है इसका। और दोस्तों देख सकते हो उसके बाद जो हमारा सेकंड रजिस्टेंस निकल के आता है आर टू, वो है दो सत्तर रुपये का, तो दो हज़ार उन्नीस के आसपास का हाई इसने लगाया था। और जो हमारा तीसरा रजिस्टेंस निकल के आता है वो है आपका तीन सौ दस रुपये के आसपास, जो दो हज़ार उन्नीस का हाई निकल के आता है मई का। दोस्तों एक बात को ध्यान रखना, जो भी हमारे रजिस्टेंस होते हैं वो हमेशा टारगेट की तरह काम करते हैं, तो हमारे जो टारगेट होंगे वही हमारे रजिस्टेंस होते हैं, राइट। अगर बात करते हैं की सपोर्ट लेवल की, तो आपको जैसे मैंने बताया एक सौ बयानवे के नीचे जाता है तो डेफिनेटली आपको थोड़ा इसमें विचार करना चाहिए सेल की तरफ कि भैया हमें थोड़ा बहुत इसमें सेल कर देना चाहिए। बाकी एक लास्ट स्विंग जो उसने बनाया था लास्ट एक सौ सत्तर और एक सौ छियासठ रुपये के आसपास, वो हमारा एक लास्ट स्विंग है इसका स्टॉक का, मतलब काफ़ी अच्छा सपोर्ट आप बोल सकते हो। अगर बात करते हैं स्टॉक के टारगेट की, तो टारगेट मैंने जैसे आपको बताया जो उसके रेजिस्टेंस एरिया होंगे वही हमारे टारगेट निकल के आते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे सेकंड स्टॉक की तरफ जिसका नाम है, तो दोस्तों इस कुछ कारणों से मुझे ये ITC स्टॉक डेफिनेटली पसंद आ रहा है, जो आपको 42% के आसपास के रिटर्न दे सकता है, ठीक है। और स्टॉप लॉस आपको लगाना पड़ेगा एक सेकेंड। जी हाँ दोस्तों, आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है एक सौ बयानवे रुपये का। अगर स्टॉक एक सौ बयानवे रुपये के नीचे जाता है, क्लोजिंग करता है, तो डेफिनेटली आप स्टॉक से एग्जिट कर सकते हो और आप आराम से तीन सौ दस रुपये के टारगेट के लिए वेट कर सकते हो स्टॉक में। अब बढ़ते हैं हमारे second best stock to buy now या टुडे आप बोल सकते हो, जिसका नाम है, तो दोस्तों हमारा जो second best stock to buy now है KEI Industries limited. या दोस्तों ये मेनली जो काम करती है ये मैन्युफैक्चर करती है all range of power cables. जी हाँ दोस्तों, मेनली जो उसका बिजनेस है वो केबल्स का है। और दोस्तों जो कंपनी का मार्केट कैप है वो छियालीस सौ छियालीस सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। और कंपनी दोस्तों आप बोल सकते हो ऑलमोस्ट डेट फ्री है, बहुत कम बहुत कम कर्जा है जो अभी के अभी दे सकती है। और बात करता हूँ टेक्निकल बाउंस की, ये स्टॉक मुझे क्यों पसंद आता है दोस्तों, अगर आप इसका मंथली चार्ट देखते हो स्टॉक का, जो भी आपको मैं दिखलाऊंगा, ये लगातार एक हायर हाइस का पैटर्न बना रहा है, ठीक है, सपोर्ट लेते लेते ऊपर जा रहा है। और बात करते हैं और स्टॉक पे काफ़ी अच्छा वॉल्यूम भी नज़र आ रहा है मंथली बेसिस में और डेली बेसिस में। और दोस्तों एक एडीएक्स इंडिकेटर होता है जो हमें दिखा रहा है कि ये स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है बाय की तरफ, तो डेफिनेटली कुछ रीजन्स है जिस वजह से मुझे लग रहा है, और ये आपको आराम से थर्टी टू परसेंट के आसपास के रिटर्न दिखा सकता है। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप खुद की रिसर्च पहले ऐड करना, उसके बाद विचार करना कि आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करनी है या नहीं करनी है।
तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने KEI Industries का चार्ट खोला हुआ ज़ीरोधा में। जैसे मैंने आपको बताया था मंथली बेसिस में एक हाई राइज का पैटर्न ये बना रहा है। दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे स्टॉक लगातार एक सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है ट्रेंड लाइन बना के, और इसने अभी तक अपना मंथली बेसिस का जो लो है मंथली बेसिस का चार्ट का वो अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया और इसको सपोर्ट लेके स्टॉक लगातार ऊपर जा रहा है, ठीक है। और बात करते हैं RSI की, जैसे मैंने आपको बताया पचास के ऊपर है, एक, एक हमें बुलिश साइन दे रहा है कि स्टॉक को हम बाय करके चल सकते हैं। ये मैंने मंथली खोला हुआ है और दोस्तों नीचे देख सकते हो आप वॉल्यूम भी लगातार अच्छा खासा है स्टॉक का, ठीक है। ये मैंने मंथली चार्ट खोला हुआ है, अगर आप डेली चार्ट देखोगे तो डेली चार्ट में काफ़ी बेहतरीन वॉल्यूम नज़र आता है आपको। और अगर बात करते हैं एडीएक्स इंडिकेटर की, तो एडीएक्स इंडिकेटर साइन दे रहा है मंथली बेसिस में बाय करने के लिए। और साथ में ही अगर डेली चार्ट में आप देखते हो तो डेली चार्ट में एडीएक्स का अभी अभी हाल के दिनों में एक क्रॉसओवर हुआ है ऊपर की तरफ, जो हमें प्योर साइन दे रहा है कि हम स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। बात करते हैं स्टॉक के नेक्स्ट रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट की, साथ में स्टॉप लॉस की। तो हमारा जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस आपको दिख रहा होगा, जो, जो लास्ट मतलब लास्ट जो हाई होगा वही हमारा एक रेजिस्टेंस एरिया है, वो, वही हमारा टारगेट रहना चाहिए, फर्स्ट टारगेट। तो मैं आपको लेके चलता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने आपके लिए ये पूरी लाइनें प्लॉट कर रखी है, पूरा लिखा हुआ है कि इसके रेजिस्टेंस क्या है। जैसे मैंने आपको बताया जो लास्ट स्विंग है इसका वो हमारा रेजिस्टेंस एरिया है जो 2019 का हाई था छः सौ चौदह रुपये का, ठीक है। और जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस निकल के आता है छः सौ बहत्तर रुपये का है, ठीक है। छः सौ बहत्तर रुपये का हमारा नेक्स्ट रेजिस्टेंस है, राइट। और तीसरा, और दोस्तों जो रेजिस्टेंस इन्होंने जो निकला हुआ रेजिस्टेंस है ये दोस्तों आपको पता होगा एक फिबोनाची एक्सटेंशन होता है, ठीक है, उसके बेसिस में ये लाइन प्लॉट की गई है। उसके लिए भैया अगर आप चाहते हो कि आप फिबोनाची के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊँ, ठीक है, फिबोनाची को कैसे यूज़ किया जाता है, उसके हिसाब से कैसे लेवल्स निकाले जाते हैं और कैसे प्लॉट किए जाते हैं, तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपको पूरा एक डिटेल वीडियो उसके ऊपर दे दूंगा, राइट। अब बात करते हैं की सपोर्ट की। दोस्तों आप देख सकते हो की सपोर्ट स्टॉक के काफ़ी बढ़िया है। मैं आपको एक सेकेंड, तो दोस्तों जो की सपोर्ट निकल के आते हैं स्टॉक के वो चार सौ अस्सी रुपये चार सौ पचपन रुपये के आसपास के है। तो जैसे मैंने आपको बताया जो हमारे रेजिस्टेंस एरिया होते हैं वही हमारे टारगेट की तरह काम करते हैं। तो हमारे जो टारगेट रहेंगे छः सौ बहत्तर रुपये के टारगेट रहेंगे। स्टॉप लॉस हमें लगाना पड़ेगा चार सौ अस्सी रुपये का, क्योंकि यही हमारा की सपोर्ट एरिया है, ठीक है। तो भैया हम चार सौ अस्सी रुपये का स्टॉप लॉस लगा के छः सौ बहत्तर रुपये के टारगेट के लिए वेट कर सकते हैं KEI Industries के लिए। अब बात करते हैं हमारे तीसरे हॉट स्टॉक की तरफ, जिसका नाम है और जिसको हम best stock to buy today में कर सकते हैं, उसका नाम क्या है एक बार देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस तीसरे best stock to buy today की मैं बात कर रहा हूँ अदानी पावर। जी हाँ दोस्तों, अदानी का लोहा चल रहा है आजकल, आपको पता है, राइट। एक पावर सेक्टर का स्टॉक है, डेफिनेटली आप रडार में रख सकते हो। ये स्टॉक भी एक लगातार हाई हाइस का पैटर्न बना रहा है, ठीक है, जिसमें वो अपने लोस मेंटेन करके एक नए हाई बनाने में लगा है। तो डेफिनेटली स्टॉक को हम रडार में रख सकते हो। दोस्तों साथ में स्टॉक ने लगातार एक रेंज ब्रेकआउट दिया है, जिसमें उसने एक लंबा कंसोलिडेशन फेज को पूरा किया है, जो पैंसठ रुपये के आसपास निकल के आता है। और दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया RSI इंडिकेटर हर स्टॉक में अप्लाई कर सकते हो, साठ के ऊपर एक अच्छा खासा बुलिश हमें दिखा रहा है। तो इस स्टॉक में दोस्तों 64% के आसपास की हमें मोमेंटम देखने को मिल सकती है। तो डेफिनेटली भाई अगर आप ढूंढ रहे हो जो आपको 50% से ज़्यादा रिटर्न दे दे कुछ ही दिनों में, मतलब कुछ ही दिनों में तो नहीं, कुछ महीनों के अंदर, तो डेफिनेटली भाई आप इसमें पैसा लगा के भूल सकते हो। अब बात करते हैं कि टारगेट एंड स्टॉप लॉस की, हमारे टारगेट एंड स्टॉप लॉस क्या होंगे स्टॉक के। तो लेके चलता हूँ स्टॉक के चार्ट की तरफ।
तो दोस्तों आप देख सकते हो जो हमारे रजिस्टेंस एरिया जैसे मैंने आपको बतलाया, जो लास्ट हमारे स्विंग होंगे वही हमारे रजिस्टेंस की तरह काम करते हैं। तो 117, 145 के हमारे रजिस्टेंस एरिया निकल के आते हैं और जो सपोर्ट एरिया है वो पैंसठ रुपये और पचपन रुपये के आसपास निकल के आता है। क्योंकि दोस्तों ये जो एरिया था, ये एरिया काफ़ी दिनों तक, इस स्टॉक ने काफ़ी दिनों तक यहाँ आप बोल सकते हो कंसोलिडेट कंसोलिडेट किया है। इसी वजह से यही एरिया हमारा एक की सपोर्ट बनते हैं और यही हमारा स्टॉप लॉस की तरह काम करने वाले हैं। और अगर बात करते हैं स्टॉक के टारगेट की, तो जैसे मैंने आपको बताया जो टारगेट रहेंगे एक सौ पैंतालीस रुपये तक रह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो हमारे रजिस्टेंस एरिया होते हैं वही टारगेट की तरह काम करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं स्टॉप लॉस हमारा 64% के आसपास रहना चाहिए इस अदानी ग्रुप पावर शेयर में, और जो अपसाइड निकल के आता है वो पैंसठ परसेंट के आसपास निकल के आता है। अब मैं आपको एक बार स्टॉक का चार्ट दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में मैंने इसका चार्ट खोला हुआ है अदानी पावर का। दोस्तों देख सकते हो इस स्टॉक ने यहाँ पर काफ़ी लंबे समय तक कंसोलिडेशन किया है, ठीक है, एक रेंज में ट्रेड कर रहा था, तो यही रेंज का ब्रेकआउट हुआ है और डेफिनेटली ये स्टॉक एक बाय जोन में एक्टिवेट हुआ, क्योंकि इसने हाल फिलहाल के दिनों में एक 92 का रजिस्टेंस एरिया जिसके ऊपर इसने क्लोज कर दिया। तो नेक्स्ट रजिस्टेंस जैसे मैंने आपको बताया एक सौ बीस रुपये और एक सौ पैंतालीस रुपये का आता है। तो यही हमारे अब टारगेट की तरह काम करने वाले हैं और हमारा जो सपोर्ट रहेगा, ये जो एरिया मैंने आपको बताया, यही हमारा स्टॉप लॉस रहना चाहिए। अगर बात करते हैं RSI की, दोस्तों आप देख सकते हो जिसका RSI है ऑलमोस्ट 82 के आसपास हो रखा है, जो एकदम बाय बोला जाता है, तो डेफिनेटली स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। और दोस्तों अगर बात करता हूँ वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम में लगातार स्टॉक का बढ़ रहा है, तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे टॉप थ्री हॉट स्टॉक्स जो डेफिनेटली आपको 50 टू 64% के रिटर्न दे सकते हैं नेक्स्ट कुछ महीनों में। तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हो और बता सकते हो कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि मैंने ये जो सोर्स है इस सब का, ये सोर्स क्या है, तो मैं आपको सोर्स का दिखा देता हूँ, ठीक है। तो डेफिनेटली आप अपनी रिसर्च भी ऐड कर लेना। दोस्तों जो मेरा आर्टिकल का सोर्स है वो है आपका मनी कंट्रोल का एक आर्टिकल, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, चाहो तो आप उसको रीड कर सकते हो। इनकी रिसर्च ऐड करने के साथ साथ मैंने अपना खुद का भी दिमाग लगा के आपके साथ शेयर किया इसके लेवल, तो डेफिनेटली अगर आप चाहो तो इस आर्टिकल को पढ़ सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो भाई डेफिनेटली जो तीन स्टॉक मैंने आपको दिए हैं, top three stock to buy today हो सकती है and best stock to buy now बन सकते हो। डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रखिए, डेफिनेटली आपको एक अच्छी रिटर्न ये दे सकती है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना। साथ में आप कमेंट करके बता सकते हो कि आपको वीडियो कैसा लगा, और साथ में आप बताइए कि क्या सच में ये आपको इतनी रिटर्न दे सकती है या जस्ट एक ये ऐसी है कि हमारा कि आप बोल सकते हो कि ये नहीं दे सकते, ठीक है। आप अपना रिव्यू या अपना व्यू डेफिनेटली नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। तो मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.